कि में अफ्रीकन ग्रेट डॉल्ड सरकस को लेकर आयोसको ने एक प्रेस भारता की इस दोरान सरकस में होने वाले इवेंट्स के बारे में बिश्जित से पताये गया अफ्रीकन ग्रेट सरकस के मेनीजर संतोस नायरबा इवेंट मेनीजर अभी शर्मा ने बताया कि पहली बार बत्ती में ऐसी सरकस हो रही है जिसमें इडियन कलाकारों के साथ साथ विदेशी परतिभागे भी अपनी प्रतिभा से लोगों का मंदरवनजन करेंगे उन्होंने कहा कि उनकी सरकस में चार कीनिया के जिमनास्टिक है जो ना केबल जिमनास्टिक में अपने रंग दिखाएंगे बलकि मार्सल आर्ट बैम्बू डांस समेथ अनेक परकार से लोगों का मंदरवनजन करेंगे मौत का कुँँआ जो की किसी भी सरकस का सबसे बढ़िया इवेंट होता है बाममोत के कुँए में पुर्सों को ही उतार जाता है लेकिन अफ्रीकन ग्रेट रोइल सरकस में लड़किया मोत के कुँए में मोटर साइकल चलाएगी ताकि मेहलाओं को भी आगे बढ़ने का देश दिया जा सके। आपके शहर में जो रॉयल सरकस आया है कि पहली बार विदेशी के लागारों के साथ आया है। तो मैं आप सभी से अपील करूँगा, हमने अपनी तरफ से पूरी टेजरी कर लिए, आज से शुरू हो रहा है और आपने प्रिबार के साथ सरकस देखेंगे और हमारे कलागारों का हौसला बढ़ाई करेंगे और मैं आप सब को यह भी बताना चाहूंगा, जो हमारे यहां के पूर पुदायक रामकुमार चौदरी जी, उनके द्वारा आज उद्घाटन करा जाएगा, तो मैं उमीद करता हूँ कि आप सब लों आएंगे और इस उद्घाटन चो का आनंगा प्रिवाचल एक्सप्रेस के लिए पत्ती से सुरेंदर सिंग सौनी की रिपोर्ट